कि असलाम अलेकुम दोस्तों वेलकम देख से मैं यूटुब चैनल आयान पिजन गाइज आज का हम व्लोग स्टार्ट करते ही इंशाला आप काफी जादा मज़ा आएगा तो गाइज बिना देरी करें हम अपने टोपिक पाते हैं गाइज तो यह आप सामने भी देख सकते हैं हैं सारे अभी कोट के मेरे कंदर बन यह देखें गाइज जाल के अंदर मेरे कपूटर बंद है और आपने एक कलिप लीगो चैलर लेख लिए होगा कि आज का टोपिक होने वाला है इस कपूथर पे तो गाईज इस कभूतर की आपको डिटेयल देता हूं यह देखें यह और इससे दाना भी नहीं खाया जाता तो गाइज इसकी वह ऐसा हमारे कबूतर में भी मारी आ रही है वह देखें आप सामने हमारी जोडो की कबूतरी कितनी सुस्ट बेठी हुई है और गाइज अभी इसको यह देखें मैंने पकड़के दिखाता हूं इसकी चोंच भी गाइ हैं यह कबूतर है गाइज और इससे खाये भी नहीं जा रहा था तो गाइज अभी हम इसको आपनी छस्ट से अलग करने वाले हैं आनिक इसको दूर भगाने वाले हैं गाइज तो इसको फेक देंगें होकि हमारे कबूतर भी बिमार हो रहे हम नहीं चाहते कि इसकी वह सारे कब उतर बिमार होकर मर जाए ये देख ली जाब ये ऐसा कब उतर है गाई तो गाई सबसे पहले हम इसको फेक देते हैं गाई ये देखिए ये अभी हम इसको छोड़ते हैं जाओ ये देखे गाई इहाई पेर आ जाता है वार पस गाईस हम इसको छोड़ने वाले हैं नीचे ताकि गाईस रोड़ पे किसी को दिखे तो वह इसको ले जा सकता है अगर किसी को जरुवत होगी तो इसको बिली बिली ना खाए तो गाईस हम इसको छोड़ने लगे हैं अभी यहाँ पर तो अभी छोड़ते हैं इसको नीचे और देखते हैं कहा पर जाएने लगने लगने और यह नीचे को कहीं पुल चुका है शॉय हमारी बालकनी मेशी जी चुका है कि यह भालकनी हमारे घर से जाने का नाम नहीं एन ले तो सबसे पहले आज हमें भेजना इह ख़ी हो जाए तो चलते हैं नीचे बस यही टोपिक था आज की वीडियो का गाइस आप भी अपनी शक्तर बिमार कबुतर ना रखें गाइस बहुत ज्यादा भीमारी आ रही है इसको छोड़ देते हैं गाइस अभी नीचे चलते हैं यह देखें बचते के और हमारे मुर्गे एकदम सेट है तो जरुउत हो कासा ही काम करते हैं यहादर निचे लेकर चलते हैं और एक सामने फूट पार्ट की दिवाल पर इसको बिठा देते हैं दो माँसे सबको दिखे हैं जिसको जरुवत होगी ले जा सकता है तो अभी चलते हैं इसको नीचे लेका है इसको नीचे आ गया है इसको यहां पर छोड़ते हैं और दो कबूतर में ने अपने खोले थे गाइस कबूत्रों में भी विल्कुल बरकत नहीं हो रही है अपने कभूतर गाई जादा सुश्ट बैठ रहे हैं और गाई इस इंपूतर की वजह से बैठ रहे थे तो गाईज आप देख सकते हैं वो बेठा वो जूम देखिए वो बेठा है गाईज और उपर से नीचा आने में गाईज ठाग गया हो तो अब साम हो चुगी है कबूतर गाईज अभी हम खोलते हैं और इसको भी मैं दिखाता हूँ आपको एक हमारी कबूतरी कितनी ज्यादा ओगाईज बीमार हो रही है आख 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 भी कलousse हलकी हो चुकी है कबूतरी है देखतें आप यह देखें गाईज इस तरीक दें गिर रही है तो हम इसका भी ठीटमेंट भी कर देंगे फाइनली लुग जो हमें हटाना था वो कて हुमने हटा दिया है कबूतर ऊपर नीचा रहा है अप इसको भी निकाल देटी निकल जारे यह निकल एक कबूतर है गेट कर देः रहरा यह बंगा i s है कबूतर खाष एक दम सुस्त बेर आते है था है पता नहीं क्या हुरा था इन कबूतरों में अब तो लगड़ेए गईसấp सभी को बयदो नदा लग रहे हैं अब बहुत्स बुख माती है के वह बहुत लेकरें में हमारों जीन बुख उद्योंत कर तो गाइज हम कल कबूतरों की डील करका आये थे हमें कबूतर चाहिए थे उडर गर है तो वे भी हमें गाइज बुला रहे हैं बोल रहे सारे कबूतर ले जाओ तो गाइज आज का वलोग हम यही पर समाप्त करते हैं इशाल्ला आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मिलते ह नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्ला आपिस्टा